कि यह आप देख रहे हैं पुलिस के साथ जड़ा हो गई है कुछ जो प्रोटेस्ट करने के लिए आए थे और इस तरीके से जड़ा भो रही है हम विदान सपा के ताहार है जहां पर कुछ किलोमीटर तूर हमें रोग लिया गया है और यह अंदर गुचे की कोशिश कर रहे हैं जहां पर पुलिस ने रख्यमाने कुरू कर दिये चाल साथ तक उन्हों वे रहे हैं उन्होंने पहां गरवाची नहीं है भुपानों की इनका मांग है कि बच्चों को क्या बोलेंगे अगल भुपानों नमस्कार में निशिवाद्या और स्वाक्ताब दिख रहे हैं समाचार इंडिया आज हमार साथ वो यूवा मौजूद है जो सड़क पर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं और साथी साथ सड़कों पर उतरकर पुलिस के डंडे तक खा रहे हैं और अपनी बुलन दवास को लेकर सरकार के कानों तक वो बात महुचाने की कोशिश कर रहे हैं जिस पर सरकार अभी तक सोई हुई है तो सर मैं आपका इंट्रो चाहूंगी जी मेरा नाम लुशन टुडरिया है और हम लगातार उतरकंड के जो जल जंगल दमीन के मुद्धे हैं और जो भू कानून भी चल रहा है उस अंदुलन में भी हम लगातार इस मुद्धे को उठा रहे हैं और युवाओं को लाम बंद कर रहे हैं जी सर, अब हम इनसे युवा बेरोजगारी और भू कानून से जुड़े सवाल हम इनसे करेंगे तो हमारा जो आज का जो उत्राखंड का गरमाया हुआ मुद्धा है भू कानून तो आज हम इनसे उन चीजों पे सवाल जवाब चाहेंगे और ये भी जानना चाहेंगे कि युवा इस चीज को लेकर क्या सोच रखते हैं तो सर मेरा आप से पहला सवाल जो है उत्राखंड का कि उत्राखंड की जो सबी पार्टियां है वो जिस तरीके से सबसे महत्वपूर्ण जो मुद्दा है भू कानून का उस पर लगातार जो है ध्यान नहीं दे रही है और लगातार जो है वो उत्राखंड का जो एक नारा चला आ रहा है कि अब उत्राखंड के युवा जो नारा चला रहे हैं भू कानून आना चाहिए इस बार और सबके हातों में वही बैनर वगेरा हम देखने को मिलते हैं तो इस पर आपको ग्याविचारे की भूकानून लागू होना चाहिए या नहीं देखिए उत्राखंड राज्य की जो मांग थी उसके साथ साथ हमें जाना पड़ेगा उस राज्य अंदोलन के दोरान जब 89 पे जब राज्य की अंदोलन भी चल रहा था तो उससमय उत्राखंड जल जंगल जमीनों जो भूकानून की बात थी उससमय इस सबसे पहले आई थी तो क्योंकि उत्राखंड के जो निवासी है वो हिमाले का निवासी है और हमेशा अपने जल जंगल जमीन के परती सजग रहता है, सम्वेधन सिल रहता है तो ये मांग कोई अभी की मांग नहीं है, ये उत्राखंड अंदोलोन के दोरान से भू कानून की मांग थी और जो तमाम पार्टियां हैं, चाहे कॉंग्रेस है, चाहे बीजेपी है लगातार उत्राखंड में 20 सालों से राज कर रही थी, शासन कर रही थी पर इनका कोई जो उत्राखंड राज बनने के बाद जब उत्राखंड राज जगा गठन हुआ था इसके बाद लगातार कॉंग्रेस भी आई, बीजेपी भी आई, पर इन्होंने भू कानून के रूप में कोई मजबूत फैसला नहीं लिया जिसके वज़ेसे भारी जो माफिया है, और भारी जो अराजकत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत् प्रकार से जो है उत्राखंड में अगर भूकानून लागू होता है तो उसके बाद उत्राखंड का द्रिश्य किस नजरिये से देखा जाएगा देखे हमें ज्यादा दूर जाने की बात नहीं है हमारा पड़ोसी राजिया है हिमाचल हम हिमाचल में देख सकते हैं कि वहां भी मजबूत भूमी कानून है जब हिमाचल राजजय का गठन हुआ तो पहले मुख्यमंतरी अश्वन सिंग परमार जी थे तो वहां वो समझते थ कि अगर हमाचल के जो निवासी थे उनको संरक्षित करने के लिए उनकी जल जंगल संरक्षित करने के लिए वहां भूकानून कलाए वो जगे जगे गए लोगों से बात की उन्होंने ये भी देखा कि यहां के जो निवासी है जो हमाचल परदेश का मूल निवासी है उसका हक सनरक्षित होना चीए तो उन्होंने सोचा कि हम सबसे पहले भूमी कानून लागू होना चीए ताकि कोई मजबूत भूमी कानून लागू होने से मजबुत भुकानून नहीं हुआ है और 2018 में ततकालिं तिर्विंदर रावा सरकार ने जो एक थोड़ा बहुत भी हमारे पास एक भुकानून का स्वरूप था उसमें तमाम संशोधन करके उसको बूरी भारी माफियों के लिए खोल दिया गया है और अब हमारी जो के लिए आप खरीच सकते हो और कितनी भी जमीन खरीच सकती हो कोई लिमिट नहीं है तो आप देख सकते हैं कि यह भारी माफियों को खुला आदेश है कि उतराखंड आओ जमीन लूटो और उतराखंड के संसाजनों से आप कमाओ और यहां जंगल जमीन जफ्क नश्ट कर जी सर तो अगर इस आपका मुद्धा बहुत अच्छा है तो अगर उतराखंड सरकार चाहे विपक्ष की बात की जाए चाहे सत्ता पक्ष की सभी लोग जो है भूकानून के जो है साथ है सब लोग इस चीज़ को चाहते कि लागू हो तो पर सरकार क्यों चुपिसादी या किसी और चीज़ के दवाब में हैं लहो सकता है कि सरकार चाहे अगर उन्होंगे बोला है कि कमीटी बनाएं पर हम कमीटी नीचे जाते हैं सरकार से कमीटमेंट चाते हैं कि कमीटी से हमें भी पताए कि तमाम कमीटिया बनी मुझफद नगर कांड हुआ था उतरा allons के दो जा तो वो भूमाविया को शहय देना चाहते हैं यह उत्राखंड में वो दिल से नहीं चाहते कि उत्राखंड में मजबूत बू कानुन हो क्योंकि एसा तो है ने की 2018 में जब त्रीवंदर सरगी विदान सभाव में पुष्थाव माई थी तो अगर जस प्रकार से आप बात कर रहे हैं तो सोशल मीडिया पर भी है जो यूआओं का क्रेज हमार को भू कानून को लेकर देखने को मिल रहा है जो है क्रेज हम देख रहे हैं यूआओं का जो एक्टिव हैं काफी जादा सोशल मीडिया पर इसके अलावा सड़कों पर भी धरना प्रदर्शन कर रहे हैं तो आपने भी विधानसवा सत्र के भार जो है भू कानून को लेकर प्रदर्शन किया था तो इसको लेकर क्या आपकी कहा तक भू कानून की जो है बोल सकते हैं फर्माईश कहा तक पहुँचे देखे सरकार ने बोला है कि हम कमेटी बना रहे हैं जिस हमने विधानसवा गिराव किया था तो सरकार बोल रहे हैं कि हम कमेटी बना रहे हैं हम उस कमेटी का वेट करें कि उस कमेटी का फैसला क्या आता है और हमें अलगता है अगर कमेटी का फैसला नहीं आता है कुछ उत्राकंड के भूकानून के पक्षिमेई या कमेटी कुछ आगे आ रहा है और लगातार एक जुन जुना पकड़ाया जा रहा है कि कमेटी बनाएंगे और इस कमेटी में डिसकर्शन अभी तक हमें कोई अपडेट नहीं मिल देगी कि कमेटी में हो क्या रहा है जी सर तो अगर आप भूकानून को लेकर सरकार को कोई बात पहुचाना चाते हैं हमारे चैनल के द्वारा तो आप बता सकते हैं सरकार के लिए देखे मैं एक संदे से देना चाता हूँ सरकार को कि सरकार चाती है बोलती है कि हम उत्राखंड के शहीदों का सपनों का राज्य बनाना चाते हैं तो उसमें तत्काल प्रवाव से आप मजबूत भूकानून लागू कर दीजिए जिससे कि उत्राकंड के शहीदों को या आत्मा को विशान्ती मिले और एक आप उधारन पेश करिए कि जनता की मांग पे उत्राकंड सरकार एक मजबूत कदम उठा रही है जी सार आपका बहुत बहुत धन्यावाद हमारे साथ जुड़ने के लिए हमश्क्राइब समचार इंडिया का भी मैं धन्यावाद देना चाहूँगा कि एहम मुद्दे पर लगातार उत्राकंड के जोलन्द मुद्दों को उठाते रहते हैं चाहे वो गेट सेंड हो पिताड झाल